हेलो एवरीवन, नमस्कार। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel A S good life में। सुबह का टाइम है और टाइम हो रहा है करीब पौने आठ का। तो पूजा हो गई है, चाय वगैरह हो गई है और अब शुरू करूंगी मैं लंच प्लस ब्रेकफास्ट बनाना। जैसे कि पता ही है आप लोगों को, सुबह सुबह मेरे यहाँ पे बन जाता है खाना पूरा। और एक तो ये लंच लेके जाते हैं, ऊपर से फिर मुझे भी शॉप पे जाना पड़ता है। और हमारे यहाँ ना पहले से ऐसे ही बनता है, मतलब ये नहीं कि अभी मैं शॉप पे जा रही हूँ तो अभी ऐसे बनना है। किसी दिन मन होता है तो इनका फिर हमें भिजवाना पड़ता है। बाल देखो मेरे कैसे हो रहे। तो जैसे मान लिया किसी दिन मन नहीं है, तबीयत खराब है, या बस सोच ही रही हूँ कि आज तो मैं दोपहर में बनाऊंगी, तो दोपहर में बनता है। नहीं तो फिर वही है कि सुबह को पूरा खाना बना दो और फिर या तो लगता है कि आज मुझे फुलके सेकने हैं तो कभी मैं सेक भी लेती हूँ, या फिर कभी चावल बन जाते हैं इतना कर लेती हूँ, या फिर बच्चों का कुछ अलग खाने का मन है वो हो जाता है। बाकी खाना तो हमारे यहाँ पे सुबह ही बन जाता है पूरा। तो बस आज मैं बनाने जा रही हूँ rajma. Rajma मैंने बॉईल कर दिया है, पूजा से पहले रख दिया था बॉईल होने के लिए। चावल भी मैं सुबह ही बनाने वाली हूँ, ये थोड़े से लंच में भी लेके चले जाएंगे, rajma के साथ अच्छे लगते हैं। और rajma मैंने बॉईल कर दिया है, वो मैंने रात को ही भिगा के रख दिया था, पूजा से पहले रख दिया था तो अच्छे से बॉईल हो गया है। अब फटाफट से लगा देते हैं तड़का और चावल भिगा के रख दूंगी सबसे पहले, और फिर चावल बॉयल हो जाएंगे, फुलके सेक देंगे, खाना डन। तो इनका लंच टाइम से पैक करके दे देंगे। तो ऐसा होने वाला है और आज ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, फिर ना वीडियो भी काफ़ी हो जाती है। तो चलिए, बहुत कम मेरे वीडियो ऐसे हैं जो कि ऐसे सामने से शुरू करती हूँ मैं, नहीं तो काम से ही होता है क्योंकि सुबह बिजी इतनी रहती हूँ। तो चलिए फटाफट से चलते हैं। और मौसम आज हो रहा है बादल वाला, कल भी हल्के हल्के बादल थे और आज भी हल्के हल्के बादल हैं। तो चलिए जी, और दिन है आज हाँ मंडे, और कल था संडे, तो कल ये ग्रोसरी लेके आए हैं। मेरा तो कल तबीयत थोड़ी ठीक भी नहीं थी और मेरा मन भी नहीं था, तबीयत ही ठीक नहीं थी जाने का, तो मैं नहीं गई थी। एक थोड़े सी ग्रोसरी लेके आए हैं, बहुत ज़्यादा तो नहीं, तो वो भी देख रही हूँ। और थोड़े से मेरे चावल रखे हैं, वो मुझे डब्बे में फिर डालने हैं, तो मतलब ढेर सारे आज काम है। तबीयत थोड़ा सा आज बेटर लग रही है, तो फिर वही है, आज बेटर है, फिर काम पे जो है टूट पड़ूंगी, फिर कल ऐसा ही हो जाएगा। तो चलिए काम तो करने ही है, चलते हैं फटाफट से। और तबीयत का मैं इसलिए बता देती हूँ क्योंकि आप लोग पूछते रहते हो, कमेंट करते रहते हो, व्हाट्सएप पे भी मैसेज आ जाते हैं कि आपकी तबीयत कैसी है। तो मेरी तबीयत कभी ऊपर नीचे थोड़ा थोड़ा सा मतलब ऐसे चलती रहती है।
में आने के बाद कढ़ाई रख दी है गर्म होने के लिए और ये वही कढ़ाई मैं रीयूज़ कर रही हूँ जो कि रात मैंने समोसे बनाए थे। तो मैंने इसका ऑयल नहीं निकाला था। एक तो मैं थक इतनी ज़्यादा गई थी और ढेर सारे बर्तन थे। तो कढ़ाई मैंने ऐसे ही छोड़ दी थी क्योंकि मुझे पता था सुबह मुझे क्या बनाना है। rajma मैंने रात को भिगा के रख ही दिया था। तो बस यहाँ पे नॉर्मल सा अपना जो तड़का बनता है, जीरा, हींग, प्याज, लहसुन, वो मैंने ऐड कर दिया है। चॉपर में प्याज मैंने चॉप कर ली थी और लहसुन की चार पाँच कलियाँ डाल दी थी क्योंकि छोले, rajma, कढ़ी, साग इनमें तो मैं डालती ही हूँ। और यहाँ पे हल्का सा कलर आ गया था ना तो उसमें मैंने डाल दिया एक चम्मच अदरक का पेस्ट। और फिर एक मेरी सब्सक्राइबर हैं जो पहले से ही मुझे फॉलो करती आ रही हैं मेरे दोनों चैनल पे, तो वो मुझे बार बार बोलती हैं लहसुन डाला करो अमृता, लहसुन डाला करो, अच्छा रहता है। अच्छा तो रहता है पर ना बच्चे कम पसंद करते हैं। तो बस यहाँ पे प्याज हमारी भुन गई है और फिर मैंने इसमें सूखे मसाले डाल दिए हैं। सूखे मसाले मिक्स करने के बाद फिर डाल दिया है इसमें टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट, क्योंकि अदरक का मैंने पेस्ट पहले ही डाल दिया था, नहीं तो मैं अदरक भी इसी में पीस लेती हूँ, टमाटर हरी मिर्च तीनों एक साथ। और बस इसको अच्छे से कर दूँगी मिक्स। यहाँ पे थोड़े से टमाटर इसमें बचे हुए थे वो भी मैंने इसमें कर दिया है। और कढ़ाई मैंने ये इसलिए ले लिया है, छोटी कढ़ाई है, नमक मैंने ऐड कर दिया है टेस्ट के हिसाब से, क्योंकि rajma में पहले से नमक है, क्योंकि मुझे कुकर में ही इसको पलटना है। तो बस मैंने सोचा चलिए कढ़ाई मेरी बच जाएगी, तड़का इसमें बना लेती हूँ मैं, और ऐसे मैं कर लेती हूँ। बर्तन बच जाते हैं और काम हमारा उतना ही होना है जितना होना था, क्योंकि छोटी कढ़ाई में मैं बनाती, बनाना मुझे कुकर में ही था। rajma ज़्यादा है थोड़ा सा तो कढ़ाई में आता नहीं है। और यहाँ पे ऐड करा है एक चम्मच गरम मसाला। rajma मसाला भी आप डाल सकते हैं, लेकिन मैं गरम मसाला ही डाल रही हूँ। बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं इसको बना रही हूँ। एक बार और कवर करके छोड़ देती हूँ जिससे गरम मसाला भी अच्छे से मिक्स हो जाए, मतलब फ्लेवर आ जाए। और ये देखिए हमारा rajma बहुत ही अच्छा बॉयल हो चुका है। मीडियम आंच पर के अगर हम उसमें ना सिम पे छोड़ देते हैं तो मीडियम आंच पे बहुत अच्छा हो जाता है। एक दो सीटी आए तेज़ आंच पे, फिर इसको मीडियम कर देती हूँ। तो पूजा हुई जब तक ये पूरा हो चुका था। और बस मैंने इसमें सारा कुछ ये मिक्सर अपना डाल दिया है जो हमने तड़का बनाया है। और थोड़ा सा इसमें पानी कढ़ाई धुल के डाल दिया है बस, क्योंकि rajma में आज पहले से ही पानी था, रात का भीगा रहता है ना तो पानी इतना ज़्यादा लेता नहीं है। और यहाँ पे चावल का पानी बॉयल हो गया, चावल भिगा के रख दिए थे तो चावल भी मैं साथ साथ इसमें डाल दूँगी। और rajma बहुत ही अच्छे से बॉयल है, बहुत ही सॉफ्ट हो चुका है, तो ज़्यादा नहीं पकाऊँगी, बस एक बॉयल आएगा, सीटी वगैरह नहीं लगानी है। ऐसी ही प्लेट मैंने इसके ऊपर ढक दी थी क्योंकि ढक्कन नहीं लगाया है। और ये देखिए बहुत ही गाढ़ा गाढ़ा, गाढ़ी गाढ़ी ग्रेवी वाला, और गाढ़ा हमारी लैंग्वेज है, थिक सी ग्रेवी वाला, क्योंकि मैं हिंदी वर्ड ही यूज़ करती हूँ। तो बहुत ही अच्छा rajma बन के तो हो गया है तैयार। इधर मैं चावल चला के देख रही हूँ कि हल्का सा ना देख लेती हूँ चावल सॉफ्ट हो गए कि नहीं। हमारे यहाँ बिल्कुल खड़े खड़े भी चावल नहीं बनते हैं कि जो बिल्कुल एकदम बीच से कच्चे जैसे लगें, तो सॉफ्ट से चावल बन जाते हैं। तो खाना तो हमारा हो गया है तैयार, फुलके सेक दूंगी और बस। हाँ जी, तो हमारा खाना पीना हो गया है और ये ऑफिस जा चुके हैं। श्रेया आज एग्ज़ाम में गया है, उसका आज एग्ज़ाम था। तो ये यहाँ पे बैठा है बावला बच्चा,
बैठ गया हूँ खा पी के मौज में।
खा पी के बैठ गया। और उठने के बाद ना कुछ नहीं करना होता है, इसे बस खाना ही होता है, वो भी जाके नौ साढ़े नौ बजे, ठीक है जी। और एग्ज़ाम इसके भी चल रहे हैं, कल है इसका तीसरा एग्ज़ाम, दो इसके हो चुके हैं और आज है श्रेय का। श्रेय चला गया था अपने टाइम से, वो मुझे पहले बताना आपको याद नहीं रहा था क्योंकि व्लॉग मैंने जब शुरू नहीं किया था, वो मेरी पूजा करते करते ही निकल जाता है करीब साढ़े सात बजे, तो तब जाके फिर मैंने व्लॉग शुरू किया था। और अब बस किचन का काम पड़ा है, खाना बन चुका है, खा पी लिया है, लेकिन थोड़ा सा रेस्ट करने लगी थी मैं यहाँ पे Ansh के पास। पीछे आपको ढेर मिलेगा काफ़ी बड़ा बुक्स का, तो इसकी तो खैर एक दो ही रहती है, कितनी है
तीन चार होंगी बस।
इसकी तो एक दो ही है, बाकी सारी ज़्यादा जो है श्रेय की है और वो नहीं मानता, नहीं हटाता। तो जी बस अब जो है थोड़ा सा मैं रेस्ट कर लूँ। तो श्रेय को श्रेय को मैं बोलती रहती हूँ बेटा हटा दे, पर हटाता नहीं है, क्योंकि अब हम तो माँ बेटा निकल जाएंगे।
अब मैं भी थोड़ा सा रेस्ट कर लूँ।
बेटा तो आज खैर जल्दी आएगा, ये शॉप खोलने जाएगा बस थोड़ी देर, फिर मैं जब तक काम निपटा लूँगी तो फिर मैं जाऊँगी। ये दोनों भाई अपना घर पे अपनी तैयारी करेंगे, क्योंकि मैं कल नहीं गई थी, कल मेरी तबीयत डाउन थी, परसों भी नहीं गई थी, दो दिन हो गए मुझे शॉप पे जाए। तो आज मैं जाऊंगी और बच्चे करेंगे तैयारी। कल Ansh ने अपनी शॉप पे की है तैयारी और आज और अच्छे से अपने घर पे कर लेगा। तो इस तरह से होने वाला है आज का दिन। अब मैं चलती हूँ फटाफट से काम पे शुरू करती हूँ। पहले थोड़े चावल हैं वो भर लेती हूँ डब्बे में, अभी ऐसे ही काम चल रहा था पैकेट से ही। और फिर जो है ग्रोसरी आई रखी है, देखती हूँ कितना टाइम मेरे पास है कितना नहीं। मुझे करनी है पीछे की साइड धुलाई भी, क्योंकि इन्होंने ना स्प्रे वगैरह किया है और उसमें जो है नीचे क्यारी में खाद वगैरह डाल ली है और फिर उसके ऊपर डाल दिया है पानी, तो छींटे छींटे ना बहुत गंदा हो रहा है। तो मेरा काम बढ़ गया, ये अपना करके चले गए हैं ऑफिस और बस अपना जैसे होगा आपके साथ शेयर करेंगे।
हाँ जी, किचन की हालत देखिए ज़रा क्या हाल है, काफ़ी भरी हुई पड़ी है। और मशीन लगा दी, Ansh की आवाज़ आ रही है बाहर, जा रहा है वो नहा के तैयार हो लिया है। मैंने मशीन लगा दी है और यहाँ पे rajma ऐसे ही रखा है, चावल भी ऐसे ही रखे हैं। और ये देखिए ये सब्जियाँ फ्रूट धुले रखे हैं जो कि मैंने सुबह धुले थे, किचन में बिल्कुल जगह नहीं थी आज। तो लौकी है, कद्दू है और पपाया यहाँ पे हैं, टमाटर हैं, इसमें खीरे हैं, शिमला मिर्च हैं, गोभी है लास्ट क्योंकि सीजन जा रहा है, नींबू, अदरक, हरी मिर्ची, यहाँ पे है एप्पल, हरा धनिया ढेर सारा, और यहाँ पे हैं ग्रेप्स। इनको मैं फ्रिज में रख देती हूँ, सूख चुके हैं काफ़ी। और हमारे किचन में ना लाइट कम हो रही है बहुत, हम्म, काफ़ी कम हो रही है। तो अब इनको रखती हूँ सबसे पहले उठा के फ्रिज में, और फिर करती हूँ उसके बाद बर्तन। और यहाँ पे और दिखा दूँ अभी आपको, ये हैं चावल जो कि इसमें से ही खाए हैं, काफ़ी टाइम से चल रहे हैं ये, आ, थोड़े से खा भी लिए इनमें से। ये होता है करीब 25 किलो का होता है ये, और इसमें से काफ़ी हमने खा लिए। तो ये है बासमती राइस। और राइस के बाद फिर आती है यहाँ पे Grocery. आटा कल लेके आए थे, ये सिल्वर कॉइन का हम यूज़ कर रहे हैं काफ़ी टाइम से। और एक जो है पूरा थैला भरा हुआ, बैग भरा हुआ रखा है यहाँ पे Grocery का। कुछ रखी है यहाँ पे सोफ़ा पे, तो मैं लेके आती हूँ परात। ये परात ना इसमें रख देती हूँ क्योंकि मेरा जो वो है टूट गया है। तो यहाँ पे अब निकाल निकाल के रखते हैं हम। Ansh की हो रही थी ये ख़त्म, क्या हो रही थी? <laughs> हो रहा था मतलब Ansh का हो रहा था हॉर्लिक्स ख़त्म, तो इसके पापा ले आए हैं इस बार बड़े वाला। तो ये तो हो गया है हमारा। ये है ड्राई फ्रूट ख़त्म हो रखे थे, Grocery बहुत ज़्यादा ख़त्म नहीं थी लेकिन ड्राई फ्रूट बिल्कुल ख़त्म थे। ये हो गए हैं अखरोट।
हो गई हैं किशमिश। किशमिश ये एक और ले आए हैं एक ही बार काफ़ी। ये है मिस्त्री जो कि पूजा के यूज़ में आती है मेरे। और ये क्या है, ये साबूदाना लेके आए हैं कि मतलब रख लेना, या तो नवरात्रि में आगे काम आ जाएगा या फिर कभी मन भी कर जाता है। इनको ना उस दिन फास्ट वाले दिन मैंने बना के दी थी तो उनको बहुत पसंद आई, काफ़ी टेस्टी लगी। एक और मिश्री का पैकेट है। और ये देखिए बादाम का पैकेट श्रेय ने फाड़ लिया है और ख़त्म हो रखे थे बिल्कुल, तो उसने निकाल लिए हैं बादाम। तो इसमें कुछ ही बचे हैं, कुछ डब्बे में भर के रख दिए हैं, श्रेय ने निकाल लिए थे रात। रस्क है और ये हैं अपने मखाने, मखाने हो गए। तो ये तो इस तरह का हमारा सामान हो गया है। और अब बारी आती है एक्स्ट्रा सामान की। ये है नहाने की साबुन है, rajma है, बेसन है और है धनिया पा धनिया पाउडर नहीं सॉरी पूरा धनिया। ये क्या है, किचन किंग मसाला, मलका मसूर, क्योंकि आजकल सीजन आ गया है मलका का। ये है सॉल्ट, आशीर्वाद का है। और फिर बारी आती है छोले और फिर से मलका मसूर। ये है लाल मसूर, ये है मूंग की दाल और जी अरहर की दाल। अरहर के छोटे पाउच मिले होंगे इनको, हाँ बड़े नहीं मिले। और जी फिर जो बारी है ये क्या है भाई, मेथी दाना। और ये क्या है, अब इस बार ये लाए हैं सर्फ एक्सल का जो यूज़ करते हैं ना, तो ये वाला पैक लाए हैं। इसमें शायद कुछ वो हुआ होगा, हाँ ये वैसे एक लीटर की बोतल आती है ना वो, तो ये बड़े वाला ले आए हैं इस तरह का पैक, सर्फ एक्सल लिक्विड। और जी ये एक मैंने सर्फ एक्सल का पाउडर भी मंगवाया है, बिल्कुल ख़त्म हो रखा था क्योंकि कई जगह ना पाउडर भी यूज़ होता है, मशीन में तो खैर पाउडर नहीं डलता, उसमें तो लिक्विड ही डलता है। काले चने और जी ये क्या है, जीरा। ये है अपना बेसन। ये हो गया हमारा सामान। कमी है क्योंकि दालें वाले बहुत कम हैं, बहुत सारी घर में बची हुई थी। इस बार थोड़ा जल्दी आया ड्राई फ्रूट की वजह से, और ख़ास कर इसको Ansh को ना लगी हुई थी कि दूध नहीं पीऊँगा हॉर्लिक्स के बगैर, तो ये इस तरह से हमारे सामान हो गए हैं। बिस्किट बहुत सारे घर में थे, बिस्किट नहीं है और कुछ दालें नहीं हैं।
तो ये देखिए, ये है आटा और ये है यहाँ पे अपने गार्डन के लिए कुछ क्या है, वर्मी कंपोस्ट खाद वगैरह कुछ इस तरह का होगा, मैंने नहीं देखा जो भी है। और कुछ इन्होंने स्प्रे कर दिया सुबह, तो ये भी सामान ढेर सारे लेके आए। हाँ जी, तो सामान अभी ऐसे ही पड़ा हुआ है, लाइट मैंने एक ही जला रखी है, कम लाइट थी तो उसमें मैंने सामान निकाल दिया। तो सामान तो मेरा ऐसे रखा गया है, इसको भी मुझे जगह पे रखना है और सब ऐसे ही पड़ा है अभी। डस्टिंग नहीं और सही कवर वगैरह कुछ भी नहीं हुए अभी, सिर्फ एक रूम किया था। तो अब सबसे पहले चलूँगी मैं किचन में, सबसे पहले चावल डालूँगी, ये सामान जगह पे रख दूँगी और बर्तन करूँगी और उसके बाद फिर जो है जब तक आ जाएगा श्रेय, फिर उसको खाना वाना और फिर तैयार होके मैं जाऊँगी शॉप पे। तो इस तरह से मेरा होने वाला है। तो ये देखिए, ये हम माँ बेटा क्या कर रहे हैं। मुझसे इतना वजन नहीं उठ रहा था और मैंने थोड़ा थोड़ा करके भरूंगी ना तो बहुत टाइम लग जाएगा। अंश गया था नहा धो के मंदिर, अभी शॉप पे नहीं गया। जब इसकी आवाज़ आ रही थी ना तो ये मंदिर गया था। मंडे का दिन है तो आजकल इसको शौक चढ़ रहा है मंदिर जाने का, तो ये नहा धोकर मंदिर होकर आया है। फिर घर आया था सामान लेने के, चाबी वाबी। तो मैंने बेटा ये एक मिनट का काम मेरा करवाता जा, तो बस इसने चावल इसमें डलवा दिए हैं। हम दोनों माँ बेटा ने ना पकड़ के जल्दी डाल दिए, नहीं तो थोड़ा थोड़ा करके भरती बर्तन से तो बहुत टाइम मुझे लगता। तो बड़े बड़े दो डब्बे मेरे यहाँ पे भर गए हैं और कुछ हमने इनमें से जो है पहले ऐसे ही यूज़ कर लिया, एक बार मैंने निकाल लिए थे डब्बे में, बाकी ऐसे ही रखा हुआ था। और ये हमारी शॉप में रखे थे, जो घर की मतलब जिसको हम गोडाउन टाइप रखते हैं, तो उसमें रखा हुआ था। ये आता है पच्चीस किलो का चावल का पैकेट, कट्टा बोलते हैं हम तो। तो यहाँ पे सब्जी वगैरह मैं रख दूँगी, कुछ मैंने रख दी हैं, वो एक दो बची हुई है वो भी रख देती हूँ। फिर ये खाना जो है ये भी मैं निकाल दूँगी बर्तन में, क्योंकि कुकर में तो छोड़ नहीं सकते हैं। एलुमिनियम का जो भी बर्तन हो तो उसमें इस तरह से सब्जी वगैरह नहीं छोड़नी चाहिए, उसको साथ के साथ खाली कर दें। और ये बड़ा मेरा कुकर एलुमिनियम का ही चल रहा है अभी, तो बड़ा तो मैंने नहीं लिया नॉन स्टिक वाला, लेकिन हाँ छोटा है। तो जब जैसे जैसे ज़्यादा खाना बनता है ना, rajma छोले, तो इस तरह का तो दो टाइम बनता ही है, तो इसमें निकलता है, फिर इसमें ही बनाना पड़ता है, मतलब छोटे में नहीं बनता।
हाँ जी, सारा काम हो चुका है, नहाना धोना, सर धुला है मैंने, वो तो आपको दिख ही गया होगा, खोला है। मंडे है आज तो सर धुला है और सारा काम जो है मेरा हो गया है। सामान रख दिया, कुछ डब्बों में डाल दिया, कुछ एक्स्ट्रा जो पैकेट रखने होते हैं वो रख दिए और आज मेरे चावल आटा सब जो है काम हो गया। श्रेया गया था स्कूल से, उसको खाना वाना दे दिया है और उसके बाद ही फिर मेरा नहाना धोना हुआ है, क्योंकि बच्चे तो जल्दी आ जाते हैं। तो इस टाइम तक आज सारा काम, फिर बीच में ना वही है, बैठ जाओ तो लेट हो जाता है। और हाँ, बीच में मैंने डाल दिए थे पापा के कवर वगैरह भी आज रजाई के, और बेडशीट उनकी सब धुल दी हैं, अभी सुखाई हैं ऊपर। और मौसम फिर अच्छा हो गया था। सुबह तो पहले तो बादल से लग रहे थे, सुबह सोच रही थी धुलूँ ना धुलूँ, लेकिन फिर मैंने लगा दी थी मशीन। आ, फिर धूप सी हो गई थी और अब तो अच्छी खासी धूप हो रही है। थोड़ी देर मैंने बाल भी सुखाए हैं बाहर। अब चलूँगी शॉप पे। अब तक का मेरा जो रूटीन था वो आपके साथ शेयर किया। कैसी लगी आज की वीडियो? कुछ भी अच्छा लगा हो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और क्या बढ़ाना, अब शॉप पे जाऊंगी फिर वही है शाम को आना है, तो मैंने चलिए अब एंड कर देती हूँ। मिलूंगी बहुत जल्द आने वाले नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.